मस्दूरों को लेकर बस की सियासत अब सड़तों पर आ चुकी है यूपी राजस्थान का बॉर्डर देखते ही देखते जंग का खड़ा बन गया पुलिस और कॉंग्रेस कारेकरताओं के बीच तीखी बहस होई और मामला गिरफतारी तक पहुँच गया पुलिस ने यूपी के कॉंग्रेस अध्यक्ष अजे कुमार लल्लू को गिरफतार कर लिया है लखनौ के हजरत गंज थाने में अजे कुमार लल्लू और प्रियंका गांधी के निजी सचिव के खिलाफ एफाई यार तर्च की गई है जिन पर बसों की गरच चानकारी देने का आरोप है बसों की राजनीती आगरा से 60 सीमा तक जाकर तेज हो गई बॉर्डर पर कॉंग्रेस बस लेकर पहुँची तो पुलिस ने उन्हें उतरप्रदेश की सीमा पर गुसने से रोग दिया फिर क्या था हंगामा शुरू हुआ कॉंग्रेस और पुलिस के बीच जम कर नोग जोख हुई गुसाए कारे करता धरने पर बैठ गए बसों को रोकी जाने से प्रियंका गांधी बाडरा ने योगी सरकार पर हमला करते हुए तंजमारा दर असल जिन एक हजार बसों की लिस्ट कॉंग्रेस ने यूपी सरकार को सौपी थी उन में से कई के रेजिस्ट्रेशन थ्री वीलर, टू वीलर और यहां तक ही एम्बुलेंस के नाम पर थे मसलन एक बस का नमबर दिया गया था संख्या, यूपी तिरासी, टी, एक हजार छे ये नमबर बजाज कंपनी के एक ओटो का निकला वही प्रियंका गाधी ने बसों के रेजिस्ट्रेशन को लेकर योगी सरकार के आरोपों पर पलटवार किया प्रियंका ने ट्वीट किया यूपी सरकार का खुद का बयान है कि हमारी 1049 बसों में से 889 बसे जाच में सही पाई गए उचा नागला बॉर्डर पर आपके प्रिशासन ने हमारी 500 बसों से ज्यादा बसों को घंटों से रोक रखा है इधर दिल्ली बॉर्डर पर भी 300 से ज्यादा बसे पहुँच रही है खृपया इन 889 बसों को तो चलने दीजिए अब जब सियासत का खेल शुरू हो चुका है तो SP और BSP वीस में कूत पड़े है मायवती ने बसों को तुरंत लखनव भेजने की बात कही तो अखिलेश ने UP रोडवेज की बसों को चालू कराने की नसीहत दे डाली झालू झालू